जोहार जोहार साथियों, जोहार। जैसा कि वर्तमान समय में आप लोग देख रहे हैं कि झारखंड विधानसभा चुनाव का सरगर्मी तेज हो चुका है और पूरे झारखंड में अभी पूरे चुनावी चर्चा है, तापमान तेज हुआ है और हम लोग ने पिछले कई सालों से लगातार झारखंड के हित कल्याण को लेकर के संघर्ष कर रहे हैं कि शहीदों का सपना साकार हो, आंदोलनकारियों का अरमान पूरा हो, अलग झारखंड राज्य का उद्देश्य अबुआ दिसुम अबुआ राज साकार हो। इसको लेकर के पूरा जी जान लगा करके, आखिरी ताकत लगा करके हम लोग ने संघर्ष किया और अब तक हमारा जो प्रमुख मांग था वो पूरी नहीं होने की वजह से हम लोग भी इस बार जोर शोर से आम आवाम, झारखंडी आदिवासी मूलवासी जनता के सहयोग से चुनावी मैदान में हैं। और इसी क्रम में मैं देवेंद्र नाथ महतो, आपका बेटा, आपका भाई, आपका साथी, इकसठ सिल्ली विधानसभा क्षेत्र से आगामी 28 अक्टूबर 2024 दिन सोमवार को सिल्ली क्षेत्र से जुलूस के साथ पूरे आम आवाम, पूरे क्षेत्र के जनता के साथ सहयोग में जुलूस के साथ रांची तक जा कर के नामांकन भरेंगे। तो मैं सिल्ली विधानसभा समेत राज्य के तमाम सम्मानित मतदाता, आदिवासी मूलवासी झारखंडी नौजवान साथी, अभिभावक से हम विनम्र निवेदन करते हैं कि अब तक का आप लोग का जो साथ, सहयोग और आशीर्वाद से जो मिलता ऊर्जा है उसको लेकर के राज्य हित में कई संघर्ष किए, कई बड़े बड़े आंदोलन किए। तो उसी प्रकार आगामी 28 अक्टूबर 2024 दिन सोमवार को आप लोग का साथ, सहयोग, आशीर्वाद की आकांक्षी है, ताकि आप लोग का साथ, सहयोग और आशीर्वाद से मिलता ऊर्जा से आगे राज्य का जो संघर्ष है हम उसको आगे बढ़ा सकें। इसीलिए हम लोग का जो तैयारी है वो पूर्ण हो चुका है। और हम जानकारी के लिए बताएं कि जो 28 तारीख को हम लोग राहे डोमंडी मैदान और सोनाहातू जड़िया मोड़, ये दो प्रखंड के जितने भी साथी हैं साढ़े आठ बजे वहाँ एकत्रित होंगे और उसके बाद दोनों प्रखंड के साथी बोनता मोड़ पौने नौ बजे पहुँचेंगे और उसके बाद सभी कोई सिल्ली प्रखंड के साथी के साथ नौ बजे टुटकी मैदान में मिलेंगे। यानी कि राहे सोनाहातू सिल्ली प्रखंड के तीनों प्रखंड के जितने भी हमारे झारखंडी हैं सभी कोई नौ बजे टुटकी मैदान पहुंचेंगे। उसके बाद जोन्हा जो प्रस्तावित हमारा क्षेत्र है, पांच पंचायत आता है, वहाँ के सभी जितने भी हमारे अभिभावक हैं, साथी हैं, भाई बहन हैं, सभी कोई हम लोग साढ़े नौ बजे जौनहा मोड़ में मिलेंगे। उसके बाद एक साथ चलते हुए टाटी सिलवे ये मैदान के पास हम लोग साढ़े दस बजे पहुंचेंगे। उसके बाद बूटी मोड़ ग्यारह बजे हो, होते हुए आगे मोराबादी मैदान हम लोग लगभग लगभग साढ़े ग्यारह बजे हम लोग पहुंचेंगे। और मोराबादी मैदान से पैदल मार्च करते हुए हम लोग समाहरणालय परिसर पहुंचेंगे, जहां भव्य नामांकन करेंगे। तो मैं सभी से निवेदन करता हूं कि आप लोग साथ दें, सहयोग दें, आशीर्वाद दें और जिस प्रकार से सुविधा हो, चाहे वो गाड़ी हो, साइकिल हो, टेम्पू हो, ट्रेन हो, बाइक हो, ट्रैक्टर हो, ट्रक हो, जिस प्रकार से सुविधा हो, सभी कोई अपना अपना सुविधा उपलब्ध कराते हुए साथ दे। चूँकि हम लोग का पिछले कई सालों से हर आंदोलन को आप लोग साथ सहयोग दिए हैं, यह परीक्षा की अंतिम घड़ी है, तो कृपया करके आप लोग साथ दें। हाँ, और एक महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहते हैं साथियों, जो आप लोग ने कल कई News में देखा था और कई लोग उसको, उस फोटो और News को देख करके दिग्भ्रमित करने का प्रयास कर रहे हैं, या कुछ हमारे लोग भी कंफ्यूजन है कि नामांकन हो गया क्या, तो हम आप लोगों को क्लियर करना चाहते हैं कि कल यानी 25 अक्टूबर 2024 को जो आप फोटो और News देख रहे हैं, वह चूंकि हम लोग का पूर्व निर्धारित 26 तारीख था, उसके बाद फिर 26 और 27 को निर्वाचन कार्यालय में आ, सूचना, निर्वाचन कार्यालय के द्वारा सूचना आने के बाद जो है कि हम लोग परमिट मिला 28 तारीख को, और 28 तारीख को निर्णय लिए। तो देखते हैं कि जिस मुसीबत से हम लोग राज्य का आंदोलन किए हैं और जब जब चाहे वो आंदोलन हो, चाहे मुख्यमंत्री आवास घेराव हो, विधानसभा घेराव हो, झारखंड बंदी हो, उससे एक रात पहले प्रशासन का कड़ी नज़र हम पर होता था और एक रात पहले चार जगह, तीन जगह, जब जैसा रात हमको जगह को बदलना पड़ता था। उसी प्रकार चूंकि हमारे पास झारखंडी जो हमारा हित चाहते हैं, ऐसे कई अधिकारी, पदाधिकारी, कानूनविद हमको जानकारी दिए। चूँकि आप आप और tiger_jairam_mahto जी इस बार नज़र पर हैं और जिस प्रकार लोकसभा चुनाव के दौरान हम दोनों को परेशान किया गया था, तो मीटिंग में आप लोग का नाम बार बार आया जा रहा है और जो आप लोग का हम विरोधी नहीं मानते हैं, लेकिन हम लोग को जो विरोधी मानता है, जो हम लोग को समझता है कि ये लोग को इतना जन समर्थन मिल रहा है, इस बात का तकलीफ है जिनको, और जिनको तकलीफ है कि ये लोग राजनीति के क्षेत्र में आएंगे तो जनता का हित में काम करेंगे, तो वो लोग कड़ी नज़र बना के रखे हैं। इसीलिए कुछ सेफ्टी के लिए दोबारा किसी प्रकार का परेशानी न हो लोकसभा चुनाव के समय की जैसा, इसीलिए हमारे अधिवक्ता साहब और अधिकारी पदाधिकारी के निर्देश अनुसार हम कुछ प्रोसेस कर दिए हैं। और सबको जानकारी होगा कि जो चुनाव का नामांकन होता है वो चार सेट पर होता है, जिसमें एक सेट को सेफ्टी को देखते हुए, चूंकि अगर जो हम लोग को विरोधी मानता है, अगर वो लोग हम लोग पर नज़र गड़ाए हैं तो हम लोग के अभिभावक का कहना है कि हम लोग को भी कुछ राज्य हित के लिए, राज्य कल्याण के लिए, आने वाले भविष्य के लिए कुछ सावधानी पूर्वक कुछ सफलता और सेफ्टी कदम उठाना पड़ता है। तो वह एक प्रकार का हमारा राज्य और हित के लिए सेफ्टी कदम था। इसीलिए किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं। 28 अक्टूबर 2024 दिन सोमवार को हम लोग पूरे दल बल के साथ झारखंडी रीति रिवाज परंपरा वेशभूषा के साथ हम लोग जाएंगे नामांकन के लिए। और हम अपील करते हैं कि आप लोग सभी साथ दें, सहयोग दें। धन्यवाद।